अंबाला में प्रशाशन द्वारा एक पहल अभियान की शुरुआत की गई जुसके तहत बेसहारा और समाज की मुख्यधारा से दूर हो चुके बच्चों के दस्तावेज बनाकर सरकारी सोविधाओं का लाब दिया जाएगा अंबाला के पंचायद भवन में तीन दिवसी कैम्प में तेरा सरकारी विभाग अपनी सेवाएं देंगे SDM हितेश कुमार ने बताये कि स्लम एरिया के स्ट्रीट चायल्ड बच्चों को मुख्यधारा में लाने के लिए कैम्प लगाकर उनके जरूरी दस्तावेज बनाए जा रहे ताकि उनका दाखिला आंगनवाडी और स्कूल में करवाया जा सके इसके लावा दिव्यांग जनों के यूडी आईडी कार्ड भी बनाए जाएंगे 31 अगस तक सभी ऐसे बच्चों तक पहुँचने का लक्ष रखा गया है SDM हितेश कुमार ने बताया कि एक पहल अभियान के तहट 13 सरकारी विभागों के आज कैम्प में स्टॉल लगाए गए हैं सब्सक्राइब करने की कोशिश की जा रहे हैं और सब्सक्राइब करने की कोशिश की जा रही है इसमिलरली जो इस्टीट चननल वाले बच्चे हैं उनको अभी तीन दिन के लिए केम्प लगाया जा रहा है इसमें जितने भी बच्चे हैं उनके लिए हम सारे जितनी भी बेनिफट दिये जा सकते हैं वो देंगे अभी जब मैं बच्चों से भी मेरा डिस्कुर्शन वह और ऑफिसरों एचोडी से भी वह तो यह पॉंड सामने आया कि वो बच्चे स्टीट पर रहते हैं तो उनके पास कोई सब्सक्राइब करते हैं और यह यूडी आईटी जो बनाने काम हम कावी समय पहले से कर रहे हैं हम अब तक लगबग जो है इनको बच्चों का जो है ऑनलाइन जो है उनके पड़िकुर्स मुगागर ऑनलाइन उसको डेटा को अफ्लोड करके उनको जो है विजवा चुके आ सब्सक्राइब को यह सुईजा मिल सके जिनके पास कोई भी आईडी प्रूब नहीं है तो अच्छा लगा हम लोग की इसके अंदर जो है क्योंकि हमें तक रहात को ही पता लगा था तो हम जो जो लोकल लेवल पे अगर जिसका भी हमारे किसी दिवान के पास जिवा यूडी दिली बदा हुआ तो हम उनको पूर्टेक्ट कर रहे हैं हमको आणे की दूर्टे की दो खोड़े तो है